नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं RCN news. आज हम बात करेंगे अभी की बड़ी खबर के बारे में। आज की विभिन्न समाचार पत्रों में आपसे संबंधित कई खबरें छपी हुई हैं जो कि आपके लिए अति महत्वपूर्ण है। आज है 15 फरवरी 2021। आज हम जानेंगे सुबह की 20 बड़ी खबरों के बारे में, इसलिए आप वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत करिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा, जिससे आपके अपनों को जानकारी प्राप्त हो सके। इसी प्रकार की जानकारी के लिए आप हमसे जुड़ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें, ऑल पर सेलेक्ट कर दें, जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए, वीडियो को आप सबसे पहले देख पाएँ। तो आइए पहली खबर के बारे में जान लेते हैं। पहली खबर यूपीएससी की है। यूपीएससी ने 15 फरवरी 2021 को होने वाले साक्षात्कार किए स्थगित। एडवोकेट हेमंत बोले, 31 दिसंबर 2020 तक सिलेक्टर सूची 2019 बनने की प्रक्रिया नहीं हो पाई पूरी। अगली खबर है कि 850 रुपये बढ़ सकती है वृद्धावस्था पेंशन। बहुत ही अच्छी खबर है, यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है कि प्रदेश सरकार इस बार बजट में वृद्धावस्था पेंशन 850 रुपये प्रति माह बढ़ाने का निर्णय ले सकती है। इससे वृद्धावस्था, दिव्यांग व विधवा पेंशन दो हज़ार दो सौ पचास रुपये से बढ़कर तीन हज़ार एक सौ तीस रुपये प्रति माह हो जाएगा। राज्य सरकार ने इसका खाका तैयार कर लिया है। उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने इस बाबत मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के साथ सहमति बना ली है। तो यह हरियाणा की खबर है। हरियाणा में वृद्धा पेंशन, दिव्यांगजन पेंशन और विधवा पेंशन तीन हज़ार एक सौ रुपये हो सकते हैं। अगली खबर है कि एक महीने तक रखी जाएगी सीसी कैमरे की फुटेज। यूपी बोर्ड की परीक्षा स्टार्ट होने वाली है। आप सभी को मालूम होगा कि दूसरी सूची जारी कर दी गई है। यूपी बोर्ड की परीक्षा में केंद्रों पर नकल रोकने का खाका तैयार किया जा रहा है। इसके लिए माध्यमिक शिक्षा परिषद ने रणनीति बनानी शुरू कर दी है। 24 अप्रैल 2021 से 12 मई 2021 तक चलने वाली परीक्षा को लेकर पारदर्शिता पर विशेष जोर दिया जा रहा है। इसमें वॉइस रिकॉर्डर युक्त सीसीटीवी की निगरानी में परीक्षा कराई जाएगी। साथ ही परीक्षा खत्म होने के बाद एक महीने तक फुटेज को सुरक्षित रखना होगा। तो बहुत बड़ी तैयारी है और इससे नकल विहीन परीक्षा हो सकती है, इसकी उम्मीद जताई जा रही है। अगली खबर है कि एक नियमित शिक्षक भी करा सकेंगे पीएचडी। बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है, यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है। बताया गया है कि लखनऊ विश्वविद्यालय से संबद्ध महाविद्यालयों में अब शिक्षकों की कमी की वजह से पीएचडी गाइड बनने की समस्या नहीं आएगी। अब कॉलेज के जिस पीजी कोर्स में पीएचडी होनी है, अगर वहाँ एक भी नियमित शिक्षक है और पीएचडी की योग्यता रखते हैं तो वह रिसर्च गाइड बन सकेंगे। नए पीएचडी ऑर्डिनेंस 2020 में यह व्यवस्था की गई है। कॉलेज शिक्षक काफ़ी समय से इसकी मांग कर रहे थे, तो आज जाकर मांग पूरी हुई है। और यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण बात लिखी हुई है, इसको आपको समझना होगा। यहाँ पर लिखा हुआ है कि नए पीएचडी ऑर्डिनेंस में प्राविधान किया गया है कि कॉलेज के पीजी विभाग में यदि एक शिक्षक जो पीएचडी कराने के लिए अर्ह है तो वह रिसर्च गाइड बन सकेंगे। पहले दो शिक्षकों की अनिवार्यता को हटा दिया गया है। तो पहले दो शिक्षकों की अनिवार्यता थी जिसे हटा दिया गया है। अगर एक नियमित शिक्षक है तो वह पीएचडी गाइड बन सकता है। बहुत ही महत्वपूर्ण खबर थी। अगली खबर सेवा नियमावली को लेकर है। सेवा नियमावली से नियुक्ति पर ही मिलेगी कर्मचारियों को पेंशन। पेंशन के लिए आहारकारी सेवा विधि मान्यकरण विधेयक का मसौदा कैबिनेट से मंजूर। यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है कि प्रदेश सरकार ने यूपी पेंशन के लिए आहारकारी सेवा एवं विधि मान्यकरण विधेयक 2021 के मसौदे को कैबिनेट बाई सर्कुलेशन मंजूरी दे दी है। प्रदेश सरकार ने पिछले दिनों यूपी पेंशन के लिए आहारकारी सेवा एवं विधि मान्यकरण अध्यादेश 2020 के जरिए व्यवस्था की थी कि पेंशन सिर्फ उसी कर्मचारी को मिलेगी जिसकी किसी स्थायी या अस्थायी पद पर संबंधित सेवा नियमावली के अनुसार नियुक्ति की गई है। तो अब तक की सबसे बड़ी खबर है कि पेंशन के लिए आहारकारी सेवा एवं विधि मान्यकरण विधेयक का मसौदा कैबिनेट से मंजूर हो गया है। अगली खबर बीएचयू की है। बीएचयू में अप्रैल मई से प्रवेश परीक्षा का आवेदन, यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है। बताया गया है कि बीएचयू की हरी भरी बगिया में पढ़ाई का स्वप्न देखने वाले छात्रों का इंतजार अब खत्म होने वाला है। प्रवेश परीक्षा के लिए छात्र अपनी तैयारी को फाइनल टेस्ट देने में लग जाए, क्योंकि बोर्ड परीक्षा के दौरान ही बीएचयू में एडमिशन के लिए फॉर्म आ सकते हैं। अगर आप बीएचयू में एडमिशन चाहते हैं तो तैयारी में लग जाएं, क्योंकि मई माह तक प्रवेश परीक्षा का आवेदन किसी भी हाल में आ जाएगा। अगली खबर है डीएलएड को लेकर। डीएलएड में पूछे जाएंगे इंटर के सवाल। सेमेस्टर परीक्षा में कुछ बदलावों के लिए परीक्षा नियामक ने शासन को भेजा प्रस्ताव। तो यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है। बताया गया है कि डीएलएड की सेमेस्टर परीक्षाओं में अभ्यर्थियों को कठिन सवालों का सामना करना पड़ सकता है। डीएलएड की परीक्षाओं में अभी कक्षा आठ तक के सवाल पूछे जाते हैं, जिनका स्तर बढ़ाकर अब कक्षा बारह तक करने की तैयारी है। इस बाबत परीक्षा नियामक प्राधिकारी की ओर से शासन को प्रस्ताव भेजा गया है। इसके साथ ही मूल्यांकन व्यवस्था में भी संशोधन का प्रस्ताव है ताकि परीक्षा में पारदर्शिता को बढ़ाया जा सके। यहाँ पर सीजीएल के संबंध में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है, अभी मैं आपको आगे बताऊंगा। यहाँ पर अगली खबर यूपीपीएससी की है। प्रतीक्षा सूची का मामला गरमाया, चंद अंक कम होने से चयन से चूकने वालों को पुनः फॉर्म भरकर देनी पड़ती है परीक्षा। तो अब तक की सबसे बड़ी खबर है, यहाँ पर लिखा हुआ है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में पीसीएस प्रवक्ता प्रचार चिकित्सा अधिकारी आज भर्तियों में चयनित के पदभार ग्रहण न करने से कई पद खाली रह जाते हैं। उक्त पदों को भरने के लिए आयोग को नए सिरे से कवायद करनी पड़ती है, जिसमें कई साल बीत जाते हैं। वहीं चंद अंक कम होने से चयन से चूकने वाले अभ्यर्थियों को पुनः फॉर्म भरकर परीक्षा देनी पड़ती है। इसके मद्देनजर प्रतियोगी छात्र हर भर्ती में परीक्षा सूची जारी करने की मांग कर रहे हैं। प्रतियोगियों का तर्क है कि पदभार ग्रहण न करने वाले खाली पदों को प्रतीक्षा सूची के माध्यम से भरा जाए। संघ लोक सेवा आयोग में यह व्यवस्था पहले से लागू है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में भी यह व्यवस्था लागू की जानी चाहिए। तो अब देखना होगा कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा यह व्यवस्था लागू की जाती है नहीं। यहाँ पर लिखा हुआ है अभी नहीं निकलेगी अपर निजी सचिव की भर्ती। यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है कि एपीएस यानी अपर निजी सचिव की भर्ती के लिए प्रतियोगी छात्रों को अभी कई महीने प्रतीक्षा करनी होगी। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग अभी एपीएस पाठ्यक्रम तैयार नहीं कर पाया है। सिर्फ पाठ्यक्रम तैयार करने की प्रक्रिया शुरू हुई है। इसका काम पूरा होने में दो से तीन महीने का समय लगने की उम्मीद है। इसके बाद विज्ञापन तैयार करने की प्रक्रिया शुरू होगी। ऐसी स्थिति में भर्ती का विज्ञापन मई जून महीने में निकल सकता है। आयोग को एपीएस की करीब ढाई सौ पदों पर भर्ती का अधियाचन मिला है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने 2013 में एपीएस की एक सौ छिहत्तर, छिहत्तर पदों पर भर्ती निकाली थी, लेकिन अभी तक वो भी पूरी नहीं हुई है। तो आपको अभी इंतजार करना पड़ेगा कम से कम जून माह तक का। उसके बाद एपीएस भर्ती का विज्ञापन जारी हो सकता है, उससे पहले आने की उम्मीद नहीं है। अगली खबर है कि सीएम योगी आज चयनित विद्यार्थियों से करेंगे संवाद। अभ्युदय योजना के तहत निःशुल्क आईएएस, पीसीएस, जेईई व नीट समेत अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं की निःशुल्क कोचिंग की पुख्ता तैयारी। चयनित छात्रों से सोमवार को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सीधे करेंगे संवाद। अगली खबर है कि 31 नए परीक्षा केंद्र बने। अगली खबर है कि फास्ट टैग नहीं है तो कल से चुकाना पड़ेगा दुगना टोल। बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है आप लोगों के लिए। यहाँ पर लिखा हुआ है अगर आपने अभी तक फास्ट टैग नहीं लिया है तो सतर्क हो जाए। सोमवार की आधी रात के बाद बिना फास्टैग के राष्ट्रीय राजमार्गों से गुजरने के लिए आपको दोगुना टोल चुकाना पड़ सकता है। सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय ने स्पष्ट किया है कि अनिवार्य फास्टैग की व्यवस्था के अनुपालन की तारीख नहीं बढ़ाई जाएगी। 15 से 16 फरवरी 2021 के दरमियान रात से सभी इलेक्ट्रॉनिक टोल प्लाजा पर फास्टैग अनिवार्य कर दिया जाएगा। अगली खबर गंगा एक्सप्रेस वे को लेकर है। गंगा एक्सप्रेस वे के लिए उनतीस सौ करोड़ का लेंगे ऋण। क्या ऋण लेकर ही सड़क बनाई जाएगी? सवाल है कि हर काम के लिए ऋण, ऋण तो चुकाना पड़ेगा। जैसे हम किसी काम के लिए ऋण ले लें तो भविष्य में मुझे देना पड़ता है, तो इतना कर्जा क्यों? यहाँ पर लिखा हुआ है और बहुत ही महत्वपूर्ण बात लिखी हुई है कि प्रदेश में एक्सप्रेस वे के नेटवर्क बिछा रही योगी सरकार अब गंगा एक्सप्रेस वे का निर्माण भी जल्द शुरू कराना चाहती है। सरकार का दावा है कि मेरठ में, मेरठ से प्रयागराज तक प्रस्तावित यह एक्सप्रेस वे देश में सबसे बड़ा होगा। हाल ही में इसके जमीन अधिग्रहण व खरीद की प्रक्रिया शुरू हुई है। इस बड़ी परियोजना के वित्त पोषण के लिए उत्तर प्रदेश एक्सप्रेस वे औद्योगिक विकास प्राधिकरण की कई विकल्पों पर विचार कर रहा है। तो इसे बनाने के लिए उनतीस सौ करोड़ का ऋण लिया जाएगा योगी सरकार के द्वारा। क्या यह सही है? आप लोग अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें। यहाँ पर लिखा हुआ है कि गन्ना समर्थन मूल्य में बढ़ोतरी नहीं, घोषणा कर दी गई है कि तीन सौ पच्चीस रुपये समान प्रजाति, तीन सौ पंद्रह रुपये एवं अस्वीकृत प्रजाति के तीन सौ दस रुपये प्रति क्विंटल ही होगा, इसमें किसी प्रकार की वृद्धि नहीं की जाएगी। अगली खबर सी ई एच एस एल को लेकर है। 2019 टीयर टू में तिरासी दशमलव अट्ठासी फीसदी अभ्यर्थी हुए शामिल। अगली खबर है कि 1308 पदों के लिए नैनी आईटीआई में उन्नीस लोग, उन्नीस को लगेगा रोजगार मेला। अगर आप रोजगार मेला में शामिल होना चाहते हैं, अगर आपने पंजीकरण कराया है तो आपके लिए सुनहरा अवसर है। अगली खबर घरेलू रसोई गैस को लेकर है। घरेलू रसोई गैस सिलेंडर पर पचास रुपये फिर महंगा कर दिया गया है। आप बताइए, इसी प्रकार से महंगा होता रहेगा तो गैस सिलेंडर कोई कैसे भराएगा? यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई। बताया गया है कि घरेलू रसोई गैस सिलेंडर पचास रुपये और महंगा हो गया है। चार फरवरी को इस पर पच्चीस रुपये बढ़ाए गए थे। दिल्ली में चौदह दशमलव दो किलोग्राम सिलेंडर अब सात सौ उनहत्तर रुपये में मिलेगा। नई दर सोमवार आधी रात से लागू होगी। अगली खबर है कि चार भर्तियां शासन में अटकी, चार आयोग स्तर पर लंबित। यह खबर यूपी ट्रिपल एस सी की है। अब परीक्षाओं का बैकलॉग निपटाने में जुटेगा आयोग। तो सबसे पहले परीक्षाओं का बैकलॉग निपटाया जाएगा। यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई। यहाँ पर बताया गया है, यहाँ पर हमें पढ़ना होगा, बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है कि यूपी यूपी ट्रिपल एस सी में आठ भर्तियों से संबंधित लिखित परीक्षाएं लंबे समय से अटकी हुई हैं। इनमें बड़ी संख्या में आवेदक हैं। चार भर्ती के मामले आरक्षण प्रक्रिया से संबंधित हैं। इस स्पष्टीकरण को लेकर शासन स्तर पर पिछले कई महीनों से मामला लंबित है। इनमें अब तक शासन का रुख सामने नहीं आया है। इनके अलावा चार भर्तियों पर आयोग स्तर पर परीक्षा का निर्णय होना है। इनमें सांख्यिकी अधिकारी, बोरिंग टेक्नीशियन, वन्यजीव रक्षक व लोअर सबऑर्डिनेट भर्ती की मुख्य परीक्षा शामिल है। वन्यजीव रक्षक भर्ती परीक्षा चार अप्रैल 2021 को आयोजित की जाएगी, जिसकी घोषणा कर दी गई है। बाकी पर निर्णय होना बाकी है। इन चार परीक्षाओं में करीब सात लाख आवेदन करता है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी यहाँ पर एक महत्वपूर्ण जानकारी और दी गई है। आयोग के चेयरमैन प्रवीण कुमार ने बताया कि सभी लंबित भर्तियों की लिखित परीक्षा अप्रैल तक संपन्न कराने का प्रयास है। साथ ही रिक्त पदों पर नई भर्ती के लिए प्रारंभिक अर्हता परीक्षा पेट की कार्रवाई भी आगे बढ़ाई जा रही है। तो अब तक की सबसे बड़ी खबर है जो कि बहुत ही आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण है, इसलिए आप रेगुलर वीडियो देखा करें। एक एक पॉइंट पर मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूं। वीडियो पूरा देखेंगे तभी आपको पूरी जानकारी मिल पाएगी। आगे कोई जानकारी मिलेगी इस चैनल के माध्यम से दी जाएगी। जय हिंद, जय भारत दोस्तों, नमस्कार।